Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की एक खास अपडेट को लेके। तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो है आपका jbt 721 पोस्ट कोड, जो कि पिछले कई सालों से लटका पड़ा है। उसके रिगार्डिंग एक जो डायरेक्टरेट एलिमेंट्री एजुकेशन द्वारा आज एक लेटर जारी किया गया है HPPSC के लिए। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, 21 मई 2022, इसमें आप स्टैम्प भी देख सकते हैं यहाँ पे लगी हुई। तो इस लेटर में क्या कुछ लिखा गया है वो भी हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल इसमें जो सब्जेक्ट है, इसका लेटर का विषय जो है किस भी किस के रिगार्डिंग ये लेटर लिखा गया है, तो आप देख सकते हैं recruitment to the post of junior basic teacher post code 721 on contract basis. तो इस पर जो भर्ती होने हैं उसके रिगार्डिंग ही ये इसमें कुछ लिखा गया है। तो इसको हम हिंदी में जानेंगे, आपके लिए भी और मेरे लिए भी, दोनों के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा हिंदी में समझना। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इस तरह सा ये जो लेटर है, इसमें विषय junior basic teacher JBT post code 721 या अनुबंध बेसिन के पद पर भर्ती। तो आगे देखते हैं इसमें क्या कुछ लिखा गया है। इसमें लिखा है मई 2022 इस संदर्भ में उपर्युक्त विषय पर स्पष्ट किया जाता है कि बीएड उम्मीदवार जो एनसीटीई अधिसूचना दिनांक 28/8/2018 में निर्धारित उपेक्षित योग्यता रखते हैं, उन्हें jbt के पद पर चयन नियुक्ति के लिए विचार किया जाना चाहिए। तो इन्होंने कहा है कि जो आरएनपी रूल है 28/8/2018 के अकॉर्डिंग, तो अगर कोई उसके लिए रिगार्डिंग कोई किसी के पास बीएड जो बीएड के जो जितने भी छात्र है अगर वो एलिजिबल है तो उन पर विचार किया जाना चाहिए। उन्हें jbt के पद पर चयन नियुक्ति के लिए विचार किया जाना चाहिए। उम्मीदवार द्वारा शैक्षणिक योग्यता और अन्य शर्तों को पूरा करने के अधीन जैसा कि आरएनपी नियमों में निर्धारित है और इस इस संबंध में आयोग द्वारा जारी विज्ञापन में दर्शाया गया है। तो इस जो इसके रिगार्डिंग जो नोटिफिकेशन जारी की गई थी और जो इसके आरएनपी रूल है, अगर बीएड जो अभ्यर्थी है अगर उसके पास भी वो सब कुछ है एलिजिबिलिटी, तो वो उस पर विचार किया जाना चाहिए, ये इन्होंने इस पर कहा है। आगे देखते हैं इसमें क्या है। जैसा कि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा दिनांक 6/5/2022 जो जब आपकी हियरिंग थी को 2022 के आरपी नंबर 11 में सीडब्ल्यूपी संख्या 1359 2022 के 1541 और 2022 के आरपी नंबर 10 में निर्देशित किया गया है कि नियुक्ति नियुक्तियां समीक्षा याचिका के अंतिम परिणाम के अधीन होगी। तो अंतिम परिणाम जो होगा नियुक्ता तो उसके बेस पे होगी। साथ ही 2021 के एसएलपी संख्या बीस सात सौ तैंतालीस में माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा पारित किया जा सकने वाले आदेशों और संबंधित मामलों के अधीन होगी। ये आपको पता है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन होगा उसके बेस पे ये आपकी जो नियुक्तियां हैं वो तो उसके बेस पे ही होगी, जिस फेवर में आपका सुप्रीम कोर्ट का जो आपका डिसीजन है वो जाएगा वो उसी ओर होगी। फिलहाल इन्होंने ये कहा है कि इसलिए आपसे अनुरोध है कि सभी कॉडल औपचारिकताओं को पूरा करने वाले मामले में आगे आवश्यक कार्रवाई करें। तो ये इन्होंने HPPSC के लिए कहा है। अब इसमें क्या कुछ आगे होता है, क्या कुछ होना है, ये हम नहीं कह सकते हैं। इसके लिए कौन सही है कौन गलत है ये भी मैं टिप्पणी अपनी ओर से नहीं देना चाहूँगा, क्योंकि इसमें ये विवाद काफ़ी सालों से चला है। इसमें सरकार भी कुछ खास नहीं कर पा रही है, क्योंकि इसलिए ये सॉल्व नहीं हो रहा है। तो अब इसमें देखते हैं कि बीएड के जो कैंडिडेट है उन्हें भी अगर लिया जाता है, अगर वो एलिजिबल होंगे तो उन्हें भी ज़रूर इसमें लिया जाएगा, ये इसमें कहा जा सकता है। फ़िलहाल देखते हैं इसमें आगे क्या कुछ होता है। अगर कोई और अपडेट आती है तो वो भी हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।